आज का विषय है पैदा होता हुआ बच्चा गोरा और सुंदर कैसे हो। गर्भावस्था में माँ का जब पहला बच्चा होता है या आखिरी, हर वक्त उसका एक ही चिंतन चलता रहता है कि उसका बच्चा बहुत खूबसूरत हो, रंग से गोरा हो, उसकी आंखें इतनी मनमोहक हो उसको देखते ही मोहित हो जाए, उसके बाल इतने ज़बरदस्त हो, काले हो, घने हो, मुलायम हो, हाथ लंबे हो, पाँव बलिष्ठ हो, ऐसी ज़बरदस्त जोड़ बाकी हर वक्त वो करती रहती है। सारे अधिकतर 80% से ज़्यादा विद्या इसी नुस्खे का उपयोग कर अनुभूत रिजल्ट ले रहे हैं। तो मैं इतना ज़बरदस्त आपको आज नुस्खा दे रहा हूँ, जो अभी सारी जो मैंने क्वालिटीज़ बताई है सुंदर बच्चे के लिए, वो सारी की सारी क्वालिटी ये नुस्खे अगर आप उपयोग कर लेते हैं तो आप मान के चलिए कि वे तो यहाँ तक कहते हैं कि अगर अफ्रीकन लोग भी, अगर दाम्पत्य लोग भी इस नुस्खे का उपयोग करें तो उनको भी गोरा और सुंदर बच्चा पैदा होगा। इसके लिए मैं आपसे निवेदन कर रहा हूँ, मेरे इस YouTube channel को आप सब्सक्राइब कर लीजिए, BEL icon को प्रेस कर दीजिए, ताकि सबसे पहले ऐसी वैल्यूबल जानकारी आपको मिलती रहे। वो सौंफ ले लीजिए और उतनी की उतनी मात्रा में डोरा मिश्री ले लीजिए, दोनों को कूट पीस के और चूर्ण बना लीजिए। और जिस दिन गर्भ धारण का मालूम हो जाता है कि आज गर्भ धारण हो चुका है, उस दिन से एक एक चम्मच सुबह और शाम, एक चम्मच सुबह एक चम्मच शाम को खाने के तुरंत बाद चबा चबा के इसको खाना है। और कब तक खाना है कि जब तक कि बच्चा पैदा होने के बाद में और दूध पीने के बाद में माँ का दूध बंद कर देता है, तब तक ये चालू रखना है। साथ में ये भी उपाय करना है, जिस दिन गर्भधारण हो जाता है मालूम पड़ जाता है, उसके बाद में उस दिन से 2 संतरे प्रतिदिन उस माँ को सेवन करने हैं, 8 महीने कंप्लीट होने तक। ये भी नियमित रखना है, 8 महीने तक। जो नारियल की गिरी होती है, जो पानी वाला नारियल, उसकी गिरी वो खानी है। मात्रा आपको जितनी इच्छा हो उतनी खाइए और जब चाहो तब खा लेना है उसको, लेकिन खाना है नियमित रूप से। ये गर्भावस्था शुरू होने से लगाकर लास्ट तक, जब बच्चा माँ का दूध स्तनपान बंद कर देता है तब तक खानी है।
और एक उपाय आपको और करना है कि दो महीने जब गर्भावस्था के हो जाते हैं तो तीसरे महीना शुरू होते ही आप चांदी के बर्तन में अगर दही को जमा सके जब तो सबसे बढ़िया, अगर मान लो ऐसा नहीं है बर्तन तो आप चांदी की कोई भी वस्तु जैसे चम्मच है या चांदी का सिक्का है या और कोई भी वस्तु उस जिसमें आप दही, एक कटोरी दही कम से कम सेवन करना है प्रतिदिन, तो उस पात्र में वो चांदी की वस्तु डाल देनी है दही जमाते समय। तीसरे महीने से ये शुरू करना है और सात महीने कंप्लीट होने तक एक एक कटोरी दही माँ उस माँ को गर्भावस्था में सतत चालू रखना है। फिर आठवें और नौवें महीने के लिए उसी दही में एक महीने के हिसाब से एक ग्राम केसर जो है वो उस दही में डालकर केसर वाला दही बनानी। इस केसर वाला दही बनाना कैसे है? बहुत आसान है कि दूध को जब गर्म कर लेते हैं, बेहतरीन जब गर्म हो जाता है और वापस जब नीचे उतारते हैं, उस दौरान आप उतारने से पहले एक अलग कटोरी में थोड़े से वो उसमें से दाने ले लीजिए, उसमें रोए ले लीजिए केसर के, और उस दूध में लेके उसको घोल दीजिए अंगुली से, बेहतरीन घुल जाए, दस पंद्रह मिनट उसको पड़ा रहने दे, वो फूल जाएंगे। फिर जैसे ये दूध नीचे उतारा, ये केसर का पानी जो है और केसर उसमें डाल दीजिए। फिर दूध को जैसे दही जमाते हैं हमेशा की तरह सब, सब महिलाओं को ये आता है दही जमाना, वो जमा दीजिए। और वो दही आठवां और नौवां महीना और प्लस जब तक बच्चा स्तनपान करता है तब तक उस माँ को ये सेवन करना है। ये अगर आप सारे उपाय कर लेते हो, इन उपायों में इतनी ज़बरदस्त क्षमता है कि बच्चा एकदम लाल टमाटर की तरह गोरा होगा, एप्पल की तरह लाल होगा, ये अनुभूत है। और ये प्रक्रिया अगर सारी आप अपना लेते हो तो बच्चा इतना सुंदर तो होगा ही, इतना सुशील, इतना संस्कारवान और इतना शरीर में है, मजबूत, हेल्दी, फिट बॉडी, कोई बीमार नहीं होगा, उसमें कोई बीमारी नहीं होगी, उसमें अपंगता नहीं होगी, किसी प्रकार की कोई अवयव अपंगता उस बच्चे में हो नहीं सकती। बड़ा स्वस्थ बच्चा होगा, बड़ा सुंदर बच्चा होगा, बड़ा गोरा होगा बच्चा। और इसके साथ साथ उस बच्चे की इम्यूनिटी इतनी ज़बरदस्त रहेगी ज़िंदगी भर, आप परिकल्पना नहीं कर सकते। वो ये बूस्टर डोज है केसर का दही।
उसके बच्चे को बाल बुढ़ापे तक काले सफ़ेद नहीं हो सकते हैं। उसकी हड्डियां इतनी मजबूत रहेगी आप सोच भी नहीं सकते हैं। माँ की भी रहेगी साथ साथ और उस बच्चे के भी। और माँ को सामान्य सामान्य डिलीवरी हो जाएगी अगर ये सारे नुस्खे उपयोग करते हो तो। उस बच्चे में इतनी इम्यूनिटी होगी, कैंसर की अगर कोई वायरस है उसकी बॉडी में आ गया तो वो भाग जाएगा वापस, इतनी ज़बरदस्त उसकी इम्यूनिटी हो जाएगी। नज़रों के मामले में उस बच्चे की नज़र इतनी ज़बरदस्त रहेगी कि उसको जीवन में शायद चश्मा लगाने की भी ज़रूरत ना पड़े। और पाचन तंत्र इतना मजबूत हो जाएगा, बच्चे का, माँ का भी होगा और बच्चे का भी। ये अधिकतर माँ के भी बेनिफिट देंगे, सारे के सारे मिलेंगे और बच्चों को भी ये सारे के सारे बेनिफिट मिलेंगे।